बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस भर्ती के शिक्षकों को देना पड़ेगा कितना income tax और वर्ष 2018-19 की उनकी कुल आय कितनी मानी जाएगी, जानने के लिए इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, आपके काम आएगा। अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, एजुकेशन की नई दुनिया में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा कि अपने tax की कैलकुलेशन कैसे करें। मैं एग्जाम्पल बता रहा हूं शिक्षकों के लिए। इसके लिए मैंने आधार माना है बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस भर्ती के जो शिक्षक हैं जिनकी नियुक्ति नवंबर 2015 में हुई थी, उनको जो वर्तमान में वेतन मिल रहा है उसको आधार माना है। परंतु यदि आप अन्य किसी भर्ती के शिक्षक हैं तो भी आप इसकी सहायता से अपने वेतन की गणना कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे, आइए शुरुआत करते हैं। आयकर अधिनियम 1961 के अनुसार हमारा जो वित्तीय वर्ष है वो 2018-19 है और हमारा कर निर्धारण वर्ष 2019-20 है। यानी 2018-19 की आमदनी पर 2019-20 में हम कर चुकाते हैं। तो इसके लिए एक प्रावधान ये है कि जो हमारे सरकारी कर्मचारी होते हैं उनका जो वेतन माना जाता है वो मार्च से लेकर फरवरी तक का जो वेतन होता है वो एक गत वर्ष माना जाता है, जिसको हम वित्तीय वर्ष भी कहते हैं। और जो अन्य कर्मचारी होते हैं जैसे बैंक के कर्मचारी और प्राइवेट कर्मचारी, जो उनका वित्तीय वर्ष होता है वो 1 अप्रैल से 31 मार्च तक माना जाता है। यहाँ ऐसा नियम इसलिए है कि हमारे जो शिक्षक हैं, जो सरकारी कर्मचारी हैं, उनका वेतन अगले माह की 1 तारीख को ड्यू होता है। तो हमारा फरवरी का वेतन कब मिलेगा? मार्च में। तो इसलिए फरवरी तक का जो वेतन है वो इस वर्ष की आय माना जाएगा। तो जो हमारे बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस भर्ती के शिक्षक हैं वो तो इस व्यक्ति उनके लिए तो हमने स्पेशली ये वीडियो बनाई ही है। और जो अन्य कर्मचारी हैं वो अपनी विवरणी का जो उनको पिछले साल मिली हो उसमें अपना अंतिम बेसिक पे मूल वेतन देख लीजिए और उसके अनुसार आप अपना हिसाब लगा सकते हैं। जो हमारे बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस भर्ती के शिक्षक हैं उनको मार्च में सैंतीस हज़ार छः सौ रुपये मूल वेतन, जिसको हम बेसिक पे कहते हैं, मिल रहा था। उस पर पाँच प्रतिशत डीए यानी महंगाई भत्ता मिल रहा था। तो जो पाँच प्रतिशत के हिसाब से हम महंगाई भत्ता अगर निकालें तो हमारा महंगाई भत्ता बैठता है पाँच प्रतिशत के हिसाब से अट्ठारह सौ अस्सी रुपये। और उनको आठ सौ दस रुपये उस समय एच आर ए मिल रहा था। कुल मिलाकर जो उनका वेतन बैठ रहा था वो था चालीस हज़ार दो सौ नब्बे रुपये। इस चालीस हज़ार दो सौ नब्बे रुपये में से सतासी रुपये उनके जी आई एस यानी सामूहिक बीमा और एक हज़ार रुपये टी डी एस के काटे जा रहे थे। कुल मिलाकर उनके एक हज़ार सतासी रुपये काटे जा रहे थे। चार हज़ार एक सौ न, दो सौ नब्बे में से एक हज़ार सतासी रुपये घटाने के बाद उनके खाते में उनतालीस हज़ार दो सौ तीन रुपये आ रहे थे।
अब आगे बात करते हैं, अप्रैल माह में वेतन जो था वो सैंतीस हज़ार छः सौ ही था मूल वेतन, परंतु महँगाई भत्ता जो था वो सात प्रतिशत हो गया था। महँगाई भत्ता सात प्रतिशत होने के कारण इनका जो डीए था, महँगाई भत्ता, वो दो हज़ार छः सौ बत्तीस रुपये हो गया और एच आर ए आठ सौ दस रुपये मिल ही रहा था। कुल मिलाकर जो इनका वेतन हुआ अप्रैल माह का वो इकतालीस हज़ार बयालीस रुपये हुआ और एक हज़ार सतासी रुपये काटने के बाद इनको जो खाते में प्राप्त हो रहे थे उनतालीस हज़ार नौ सौ पचपन रुपये इनको प्राप्त हो रहे थे। तो अप्रैल के महीने में शिक्षकों को उनतालीस हज़ार नौ सौ पचपन रुपये मिल रहे थे। मई का जब महीना आया तो उनको वहाँ भी यही वेतन मिला है, क्योंकि इसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ। और मई के बाद जून के महीने महीने में भी इनके वेतन में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। जुलाई का जो वेतन था उसमें वेतन वृद्धि लगती है और वेतन वृद्धि लगने के बाद में इनका जो मूल वेतन हो गया वो अड़तीस हज़ार सात सौ रुपये हुआ। अड़तीस हज़ार सात सौ रुपये पर सात प्रतिशत की दर से जो हमारा महँगाई भत्ता था वो दो हज़ार सात सौ नौ रुपये हुआ। और इस महीने इनको एक फ़ायदा और मिला कि इनका जो मकान किराया भत्ता था वो आठ सौ दस रुपये से बढ़ाकर तेरह सौ चालीस रुपये कर दिया गया, तो इनको तेरह सौ चालीस रुपये मकान किराया भत्ता मिला। कुल मिलाकर जो इनका वेतन हुआ वो बयालीस हज़ार सात सौ उनचास रुपये हुआ। इस बयालीस हज़ार सात सौ उनचास रुपये में से एक हज़ार सतासी रुपये इनके डिडक्शन हो गए हैं और तो कुल मिलाकर इनके जो खाते में रकम आई वो इकतालीस हज़ार छः सौ बासठ रुपये रही। अब बात करते हैं अगस्त के महीने की, तो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, इन महीनों में भी जो वेतन था वो जुलाई के महीने के बराबर ही रहा। क्यों? क्योंकि इन महीनों में किसी प्रकार की कोई वृद्धि नहीं हुई। अब इसके बाद हम बात करते हैं जो हमारा महीना अगला था नवंबर। नवंबर माह में सरकार द्वारा जो डीए की घोषित दर थी सात प्रतिशत, उसको बढ़ाकर नौ प्रतिशत कर दिया गया। नौ प्रतिशत जब डीए की दर हो गई तो इन शिक्षकों का जो मूल वेतन था अड़तीस हज़ार सात सौ रुपये था। अड़तीस हज़ार सात सौ रुपये पर नौ प्रतिशत जो इनको डीए मिला तो उसकी मूल्य हो जाता है तीन हज़ार चार सौ तिरासी रुपये और एच आर ए तेरह सौ चालीस रुपये हो ही गया था। तो कुल मिलाकर इनका जो वेतन हो गया तैंतालीस हज़ार पाँच सौ तैंतालीस रुपये, सॉरी तैंतालीस हज़ार पाँच सौ तेईस रुपये। इसमें से एक हज़ार सतासी रुपये इनके काटे गए। तो कुल मिलाकर जो इनके खाते में रकम आई बयालीस हज़ार चार सौ छत्तीस रुपये।
इसके बाद नवंबर के महीने में भी यही इनको वेतन प्राप्त हुआ है। तो नवंबर के बाद दिसंबर के महीने में भी इनको यही वेतन प्राप्त हुआ है और जो जनवरी का वेतन है फरवरी में भी यही प्राप्त हुआ है और अगले महीने भी इसके कोई चेंज होने की संभावना नहीं है। तो इनको फरवरी में भी यही वेतन मिलेगा। तो इस प्रकार इनकी गणना करें तो इनका कुल मिलाकर जो वेतन होता है उस वेतन के साथ साथ कुछ और रकमें हैं जो इनको अभी प्राप्त होनी है या हो गई हैं, तो उनके बारे में बताता हूँ आपको। तो इन कर्मचारियों को सातवें वेतन आयोग के एरियर की जो पहली किस्त है वो प्राप्त हुई है बत्तीस हज़ार आठ सौ इकहत्तर रुपये, जो कि पचास प्रतिशत है और इसका पचास प्रतिशत अगले साल भी आपको इतने ही रुपये मिलेगा। और इन कर्मचारियों को छः हज़ार नौ सौ आठ रुपये इस साल का बोनस मिलना है। अब कुछ कर कुछ लोग कह रहे होंगे ये हमें बोनस मिला ही नहीं है, तो ये इस वर्ष की आय है, इस वर्ष ही जोड़ी जाएगी, परंतु जब खातों में आ जाएगा तो ऐसा नहीं है कि उस वर्ष की आय माना जाए, जिस साल ड्यू होता है उस साल की आय माना जाता है। इस छः हज़ार नौ सौ आठ में से सत्रह सौ सत्ताईस रुपये नगद मिलेंगे, बाकी इनके पीपीएफ अकाउंट या जीपीएफ अकाउंट में समायोजित किए जाएंगे। इसके साथ साथ मैं अब आपको बताता हूँ कि इनको डीए का भी एरियर मिलेगा। डीए का एरियर जो मिलेगा वो कितना मिलेगा, वो इसको डीए के दो एरियर मिलेंगे। पहला जो एरियर होगा वो दो हज़ार दो सौ छप्पन रुपये होगा और जो दूसरा जो डीए का एरियर है वो तीन हज़ार छियानवे रुपये होगा। अब आपको बताता हूँ कि डीए का एरियर किस प्रकार से कैलकुलेट किया गया है। तो सबसे पहले हमने देखा कि पाँच प्रतिशत डीए था मार्च के महीने में। मार्च के महीने में पाँच प्रतिशत डीए था जो अप्रैल में बढ़ गया था। तो जो बढ़ा हुआ डीए होता है वो अगर जून से पहले बढ़ता है तो वो जनवरी से लागू होता है। तो हमें मिला कब से? अप्रैल के महीने से ये मिलना प्रारंभ हुआ है सात प्रतिशत, यानी दो प्रतिशत की इसमें वृद्धि हुई है। तो हम देख सकते हैं यहाँ इनका जो डीए है वो छब्बीस सौ बत्तीस रुपये है और पहले अट्ठारह सौ अट्ठारह रुपये था। तो अट्ठारह सौ अट्ठारह रुपये हम छब्बीस सौ बत्तीस में से हमने अट्ठारह सौ अट्ठारह रुपये घटा दिए तो हमारे पाँच सौ बावन रुपये आए हैं। क्योंकि हमें अप्रैल से नगद मिल रहा था तो जनवरी, फरवरी, मार्च तीन माह का जो इनका डीए का एरियर है वो इनके खातों में दो हज़ार दो सौ छप्पन रुपये आ जाएगा। अब उसके अलावा जो दूसरा एरियर है डीए का वो इनका लगा है, देखिए नवंबर में इनको नौ प्रतिशत डीए हो गया है जो इनको मिलना है जुलाई के महीने से, तो नवंबर के महीने से इनको नगद मिल रहा है। तो हम देखते हैं चार हज़ार तीन हज़ार चार सौ तिरासी में से हमने पुराना वाला डीए घटा दिया दो हज़ार सात सौ नौ रुपये, तो हमारा अमाउंट आता है एक हज़ार सॉरी सात सौ चौहत्तर रुपये।
तो नवंबर के महीने में मिलना शुरू हुआ है, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, तो चार महीने का हमारा डीए का एरियर यहाँ ड्यू है। तो जो हमारा चार महीने का डीए का एरियर होगा वो होगा तीन हज़ार छियानवे रुपये। अब कुल मिलाकर इनको इस साल कितनी आमदनी हुई मानी जाएगी, इसके बारे में बताते हैं आपको। तो कुल मिलाकर इनकी जो इस साल की आमदनी मानी जाएगी वो पाँच लाख तिरपन हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये मानी जाएगी। यानी इनके कुल वेतन जितने मिल रहे हैं बारह महीने के और सेवेंथ पे कमीशन का एरियर, और इस एरियर में हम जोड़ देते हैं बोनस और डीए का एक एरियर और डीए का दूसरा एरियर, तो कुल मिलाकर जो इनका वेतन हो जाता है इस वर्ष का जो कुल वेतन माना जाएगा पाँच लाख पाँच सौ तिरपन हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये। पाँच लाख तिरपन हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये इनका इस साल का वेतन हुआ है। अब मैं आपको आगे लिए चलता हूँ और आपको बताऊंगा कि इस साल इनको कितना tax देना होगा या इनकी इस साल की कुल बचत कितनी हुई है। तो उससे पहले आपको एक बात और बता दूं कि इनके एक हज़ार रुपये प्रति माह tax के टीडीएस के काटे जा रहे थे। जो टीडीएस के एक हज़ार रुपये काटे जा रहे थे तो कुल मिलाकर इनके टीडीएस के अब तक ग्यारह हज़ार रुपये काटे जा चुके हैं और सतासी रुपये प्रति माह जनरल इंश्योरेंस के काटे जा चुके हैं या काटे जाएंगे। तो कुल मिलाकर एक हज़ार चौवालीस रुपये इन शिक्षकों के बचत हो गई है जनरल इंश्योरेंस जीआईएस में। ठीक है, अब आगे की बात करते हैं। तो वित्तीय वर्ष 2018-19 में इन शिक्षकों की कितनी बचत हुई। वित्तीय वर्ष 2018-19 में यदि आपने कोई बचत नहीं की है अपने व्यक्तिगत रूप से, तो भी आपकी कितने रुपए की बचत हुई, आज इस बारे में मैं आपको बताता हूँ। इसके बारे में आपने सोचा भी नहीं होगा कि हमारी इतनी बचत हो गई है और ये सेविंग हमारी आयकर में जो छूट के लिए मान्य होगी। तो हमारा जो बोनस मिलना है इस साल, वो मिलना है छः हज़ार नौ सौ आठ रुपये, जिसका पच्चीस प्रतिशत हमारे वेतन के साथ नकद मिल जाएगा, हमारे खाते में आ जाएगा। और इसका जो शेष भाग है पचहत्तर प्रतिशत भाग पाँच हज़ार एक सौ इक्यासी रुपये हमारे पीपीएफ अकाउंट में या जीपीएफ अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। इसके अलावा मैंने अभी आपको बताया था कि दो हज़ार दो सौ छियासठ रुपये का इनको एक एरियर मिलेगा, दो हज़ार दो सौ छप्पन रुपये का इनको एक एरियर मिलेगा डीए का, और उस एरियर के अलावा तीन हज़ार छियानवे रुपये का डीए का दूसरा एरियर मिलेगा और एक हज़ार चौवालीस रुपये इनके जीआईएस के अब तक सरकार द्वारा काटे जा चुके हैं। वो जीआईएस में इनके जमा कर दिए जाएंगे। तो कुल मिलाकर यदि आपने एक रुपये की भी बचत नहीं की है तो आपकी ग्यारह हज़ार पाँच सौ सतहत्तर रुपये की बचत फिर भी हो गई है। ये आपको आयकर में छूट दिलाने के काम आएगी। वो कैसे आएगी हम इसके बारे में भी अभी बताएंगे। उससे पहले हम आपको बताते हैं कि कर निर्धारण वर्ष 2019-20 के लिए जो आयकर की सामान्य दरें हैं वो क्या हैं। ये दरें एक ऐसे व्यक्ति के लिए लागू होती हैं जिसकी आयु 60 वर्ष पूरी नहीं हुई है। बात करते हैं तो दो हज़ार, दो लाख पचास हज़ार रुपये तक आयकर जो हमारा है वो शून्य है। और किसी व्यक्ति ने दो लाख पचास हज़ार रुपये से ऊपर आय कमाई है तो उसकी आमदनी जो होगी उसको ढाई लाख से पाँच लाख के बीच में जितनी भी आमदनी बैठेगी, यानी पाँच लाख में से ढाई लाख घटाने के बाद ढाई लाख पर पाँच प्रतिशत उसको tax देना होगा। और पाँच लाख से ऊपर जितनी भी उसकी आमदनी मानी जाएगी उस पर उसको बीस प्रतिशत कर देना होगा। यानी किसी कर्मचारी की यदि आय छः लाख बैठती है तो उसको एक लाख रुपए पर बीस परसेंट कर देना होगा। इसके अलावा यदि किसी कर्मचारी की आय दस लाख से अधिक है तो उसको तीस प्रतिशत आयकर देना होगा, परंतु हमारे यहाँ जो ये कर्मचारी हैं इनमें से किसी की भी आय तीस प्रतिशत नहीं है, दस लाख से अधिक नहीं है। इसके ऊपर जो कुल मिलाकर कर आएगा, कुल मिलाकर जो कर आएगा उस कर के ऊपर चार प्रतिशत स्वास्थ्य एवं शिक्षा उपकर भी लगाया जाएगा। कुल मिलाकर जो इनका आयकर है वो दोनों tax के tax और tax के ऊपर सेस यानी कि उपकर मिलाकर जो अमाउंट आएगा वो आपका कुल आयकर होगा। आयकर की गणना किस प्रकार करते हैं आइए इसके बारे में आपको बताता हूँ। तो मैंने इसके लिए तीन एग्जाम्पल दिए हैं। पहला एग्जाम्पल, यदि आपने कोई बचत नहीं की है, ध्यान रहे कि मैं ये जो कैलकुलेशन बता रहा हूँ ये बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस भर्ती के प्रथम बैच के जो शिक्षक हैं उनके आधार के लिए बत, उनके आधार पर बता रहा हूँ। अन्य शिक्षक या अन्य कर्मचारियों के लिए इसमें भिन्नता हो सकती है। तो बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस भर्ती के जो कर्मचारी शिक्षक हैं उनको पाँच लाख तिरपन हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये उनका वार्षिक वेतन हुआ है, जैसा कि मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले ही बताया है। इस वार्षिक वेतन में से जो सरकारी कर्मचारी हैं और वेतनभोगी कर्मचारी होते हैं उनको मानक कटौती मिलती है चालीस हज़ार रुपये की। तो यहाँ इन कर्मचारियों को चालीस हज़ार रुपये की मानक कटौती मिलेगी। चालीस हज़ार रुपये की मानक कटौती घटाने के बाद इनका वेतन हो जाएगा पाँच लाख तेरह हज़ार छः सौ सैंतीस रुपये। पाँच लाख तेरह हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये। इस पाँच लाख तेरह हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये में से जो इनकी बचत हुई है, अभी मैंने आपको बचत की गणना बताई थी किस प्रकार से बचत हुई है, तो उनकी बचत होगी ग्यारह हज़ार पाँच सौ सतहत्तर रुपये।
कुल मिलाकर इनकी जो कर योग्य आय हुई पाँच लाख दो हज़ार अट्ठावन रुपये हो गई है। तो पाँच लाख दो हज़ार अट्ठावन रुपये इनकी आय है। अब इन्होंने कोई अपने पास से बचत नहीं की है। उन कर्मचारियों के लिए मैं ये गणना बता रहा हूँ जिन्होंने अपने पास से कोई एक रुपए की बचत नहीं की है। तो उनको ढाई लाख तक की जो उनकी आमदनी होगी उस पर उनको शून्य आय कर देना होगा, यानी उनकी ढाई लाख तक की आय करमुक्त मानी गई है। ठीक, ढाई लाख से पाँच लाख तक उनकी जो आय आय हुई है वो ढाई लाख रुपए हुई है और उस ढाई लाख पर बारह हज़ार पाँच सौ रुपये उनका कर बनता है। अब पाँच लाख से ऊपर जो उनकी आय है वो बैठ रही है, पाँच लाख से ऊपर इनकी आय है दो हज़ार अट्ठावन रुपये। इस दो हज़ार अट्ठावन रुपये पर बीस प्रतिशत कर लगेगा। बीस प्रतिशत कर लगेगा तो कर की राशि होगी चार हज़ार एक सौ बारह रुपये। कुल मिलाकर इनका जो कर बैठता है वो बारह हज़ार नौ सौ बारह रुपये बैठता है। बारह हज़ार नौ सौ बारह रुपये पर इनको चार प्रतिशत उपकर और देना होगा, जिसकी गणना इस प्रकार की जाएगी, बारह हज़ार नौ सौ बारह गुणा चार बटे सौ। तो कुल मिलाकर जो इनका उपकर बैठता है वो पाँच सौ सोलह रुपये बैठता है। और इस प्रकार इनका जो कुल इस साल का आयकर बैठेगा वो तेरह हज़ार चार सौ अट्ठाईस रुपये होगा। यदि इनके टीडीएस काटा जा रहा है, TDS tax deducted at source, उद्गम स्रोत पर करों की कटौती, तो 11 महीने का ग्यारह हज़ार रुपये इनका काटा जा चुका होगा। तो कुल कर में से ग्यारह हज़ार रुपये घटा दें तो अब दो हज़ार चार सौ अट्ठाईस रुपये इनके कर के अगले महीने काटे जाएंगे। आइए बात करते हैं, एक और दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। यदि एक ऐसे कर्मचारी के लिए जिसने पैंतालीस हज़ार रुपये अपनी स्वयं की बचत की है, यदि किसी कर्मचारी ने अपनी स्वयं की बचत पैंतालीस हज़ार रुपये की है तो मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ कि कर्मचारी की जो हमारे बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस भर्ती के शिक्षक हैं उनको पाँच लाख तिरपन हज़ार छः सौ उनतालीस रुपये उनकी कुल आय हुई है। उसमें से चालीस हज़ार की मानक कटौती मिल चुकी है, तो पाँच लाख तेरह हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये उनकी आय हुई है। उनकी बचत कितनी होगी? पैंतालीस हज़ार रुपये उन्होंने अपनी स्वयं की बचत की है और विभाग द्वारा ग्यारह हज़ार पाँच सौ सतहत्तर रुपये उनके खाते में बचत के जमा किए जाएंगे। तो कुल मिलाकर इनकी बचत हुई छप्पन हज़ार पाँच सौ सतहत्तर रुपये। इस छप्पन हज़ार पाँच सौ सतहत्तर रुपये को घटा देंगे हम, जो इनका कुल वेतन है उसमें से तेरह पाँच लाख तेरह हज़ार छः सौ पैंतीस में से छप्पन हज़ार को हमने छप्पन हज़ार पाँच सौ सतहत्तर को घटा दिया, तो इनका कुल कर योग्य आय आई है चार लाख सत्तावन हज़ार अट्ठावन रुपये।
चार लाख सत्तावन हज़ार अट्ठावन रुपये पर कर की गणना किस प्रकार की जाएगी? तो पाँच लाख, ढाई लाख तक इनका कर शून्य है। ढाई लाख से ऊपर जो इनकी आय बैठती है, ढाई लाख से चार लाख सत्तावन हज़ार अट्ठावन रुपये तक, तो चार लाख सत्तावन हज़ार अट्ठावन रुपये में से ढाई लाख रुपये घटा देते हैं तो हमारी जो आय हो जाती है इनकी दो लाख सात हज़ार अट्ठावन रुपये। इस पर इनको पाँच प्रतिशत कर देना होगा। पाँच प्रतिशत अगर हमारा कर बैठता है तो वो बैठता है दस हज़ार तीन सौ तिरपन रुपये। दस हज़ार तीन सौ तिरपन रुपये के ऊपर इनको चार प्रतिशत उपकर भी देना होगा, जो कर पर गणना की जाती है। तो चार प्रतिशत उपकर इनका बैठेगा चार सौ चौदह रुपये। कुल मिलाकर जो इनका इस साल का ड्यू आयकर बैठेगा दस हज़ार सात सौ सड़सठ रुपये इनका इस साल का आयकर बैठेगा। यदि इनके ग्यारह हज़ार रुपये टी डी एस के काटे जा चुके हैं तो इनको दो सौ तैंतीस रुपये आयकर वापसी प्राप्त होगी। यानी कि पैंतालीस हज़ार रुपये जमा करने के बाद भी हमें ज़्यादा कोई कर में राहत नहीं मिली है। केवल जो हमारे ग्यारह हज़ार रुपये हैं, ग्यारह हज़ार रुपये से हमारा कर कम हो गया है, तो हमारा अब कर कोई अगले महीने नहीं काटा जाएगा। एक और एग्जाम्पल के ज़रिए बता रहा हूँ कि यदि किसी कर्मचारी ने अपनी उसकी कुल बचत है एक लाख पचास हज़ार रुपये, तो इसके लिए अगर किसी कर्मचारी ने अभी बचत नहीं की है ज़्यादा, तो वो एक बार ध्यान रखें, अपनी बचत को इस प्रकार से प्रयोग करें कि आपको घाटा ना हो। आपकी बचत एक लाख से ऊपर जाती है तो आपको इतना फ़ायदा नहीं मिलेगा, क्योंकि मैक्सिमम जो लिमिट है वो एक लाख पचास हज़ार रुपये है। कुछ अन्य छूट भी मिल जाती है, पर उसके बारे में मैं बाद में बताऊंगा। तो एक लाख पचास हज़ार रुपये तक आप बचत करते हैं कुल मिलाकर, तो जिसमें आप अपनी कोशिश करें कि आपकी खुद की जो बचत हो वो एक लाख अड़तीस हज़ार चार सौ तेईस रुपये से ज़्यादा ना हो। अगर आपके पास ज़्यादा जमा कर देते हैं तो भी आपको उसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। और ग्यारह हज़ार पाँच सौ सतहत्तर रुपये आपके विभाग द्वारा खाते में आपके जमा किए जाएंगे। तो आपकी जो कुल आय होगी, कुल बचत होगी एक लाख पचास हज़ार रुपये होगी। अगर आपकी कुल बचत एक लाख पचास हज़ार रुपये होती है तो कुल कर योग्य आय पाँच लाख तेरह हज़ार में से घटाने के बाद हमारी कुल कर योग्य आय तीन लाख तिरासी हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये होगी। तीन लाख तिरासी हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये। अब इस, इन पर किस प्रकार से कर देय होगा, तो ढाई लाख तक शून्य कर है, जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। अब ढाई लाख से ऊपर की जो आमदनी है इनकी वो पाँच लाख से कम है, तो ढाई लाख से तीन लाख तिरसठ हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये तक, यानी तीन लाख तिरसठ हज़ार छः सौ पैंतीस में से हम ढाई लाख रुपए घटा देते हैं, तो जो अमाउंट आता है एक लाख तेरह हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये। इस पर इनको पाँच प्रतिशत आयकर देना होगा, तो आयकर की राशि बैठेगी पाँच हज़ार छः सौ बयासी रुपये।
पाँच हज़ार छः सौ बयासी रुपये आयकर इनका बैठेगा। उसके ऊपर इनको चार प्रतिशत उपकर भी देना होगा, जो कि आएगा दो हज़ार दो सौ सत्ताईस रुपये। इस प्रकार इनको कुल मिलाकर पाँच हज़ार नौ सौ नौ रुपये कर देना होगा। यदि इन्होंने डेढ़ लाख रुपए की अपनी बचत भी कर ली है तो भी इनको पाँच हज़ार नौ सौ नौ रुपये पूरे साल का कर देना होगा। यदि इनके खाते में से ग्यारह हज़ार रुपये टी डी एस के काटे जा चुके हैं तो इनको पाँच हज़ार इक्यानवे रुपये इनके कर की वापसी होगी। तो कैसा लगा ये वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने साथी शिक्षकों को शेयर करें।